अखरोट और कद्दू, वॉलनट्स एंड पंपकिन्स।
बहुत पहले की बात है, आगरा में एक सेठ रहता था, उसका नाम धनीराम था। उस जमाने में यातायात के कोई साधन नहीं थे, इसलिए लोग पैदल ही यात्रा करते थे। एक दिन धनीराम औरंगाबाद जा रहे थे। धूप बहुत तेज थी और वे थक भी गए थे। वहीं पर एक छायादार पेड़ था। धनीराम थोड़ा विश्राम करने के लिए उस पेड़ के नीचे बैठ गए। उस पेड़ पर छोटे छोटे अखरोट लगे हुए थे। धनीराम अखरोटों को देखकर खुश हो गए। तभी उनकी निगाह पड़ोस के खेत पर गई। उस खेत में मुलायम बेल पर विशाल कद्दू लगे हुए थे जो ज़मीन पर पड़े थे। धनीराम ने पेड़ पर लगे छोटे छोटे अखरोट देखे और फिर उन कद्दुओं को देखा।
प्रकृति माता कितनी अद्भुत है।
उन्होंने सोचा,
इतने विशाल कद्दुओं को ज़मीन पर उगी मुलायम बेल पर पैदा किया है, जबकि छोटे छोटे अखरोटों को इतने मज़बूत पेड़ पर।
ऐसा सोचने के बाद धनीराम को नींद आ गई। वह अपनी आँखें बंद करने ही वाले थे कि एक अखरोट उनके सिर पर गिरा। धनीराम ने अपने चोटिल सिर को हाथों से रगड़ा, फिर गिरे हुए अखरोट को उठाया और अखरोट के पेड़ की ऊंचाई देखी। फिर उन्होंने ज़मीन पर उगे कद्दुओं को देखा। तब उन्होंने कहा,
प्रकृति माता, तुम बहुत बुद्धिमान हो। यदि कद्दू मेरे सर पर गिर गया होता तो मेरा क्या होता?